अब एक चीज़ ये होती है कि पोर्टफोलियो हमने बना लिया, लेकिन रिक्रूटर्स को माइंड में रखते हुए, यानी कि रिक्रूटर सेंट्रिक प्रोजेक्ट्स कैसे हम बनाएं, जो रिक्रूटर को चाहिए वो वाले प्रोजेक्ट्स हम कैसे बनाएं, ठीक है। तो what do recruiters look for in your portfolio या इन अ पोर्टफोलियो, कि जो रिक्रूटर्स होते हैं वो कैसे और क्या देखते हैं एक पोर्टफोलियो के अंदर। मैं अब वो चीज़ आपको दिखाता हूँ। सबसे पहला काम जो रिक्रूटर्स देखते हैं ना, वो देखते हैं कि data scientist जो हैं अगर उसने कोई एक्सपीरियंस लिखा है तो वो क्या क्या एक्सपेक्ट करते हैं उससे, वो मैं बताता हूँ। सबसे पहले वो ये एक्सपेक्ट करते हैं कि इस बंदे को हैंडल करने आना चाहिए बिग डेटा, वो डेटा को देख के परेशान ना हो। मिसाल के तौर पे आपने एक Data Science के प्रोजेक्ट के लिए अप्लाई किया है, मैं एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ कि आपने एक Data Science के प्रोजेक्ट के लिए अप्लाई किया, ठीक है, और वो आपको कहते हैं कि जी 2.5 मिलियन रोज़ का डेटा सेट है, तो ये कैसे ओपन करेंगे आप? आप कहते हैं सबसे पहले मैं एक्सेल में लेके जाऊँगा, भाई उधर ही स्टॉप लग जाना है। क्यों? क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि एक्सेल मैक्सिमम कितनी रोज़ को चेक कर सकता है, ठीक है, और एक्सेल के वैसे ही बाँ बाँ हो जानी है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि कैसे आप हैंडल करेंगे बड़े डेटा को। फिर वो आपसे पूछते हैं कि किस फाइल में होना ज़रूरी है, आप कहते हैं कि एक्सेल की फ़ाइल दे दो, डजेंट मैटर, लेकिन आप उसको हैंडल कैसे करते हो that matters, ठीक है। अगर वो आपसे ये पूछ लेते हैं कि कौन सी फाइल जो है वो सबसे फास्ट चलती है, आप कहोगे एक्सेल की चलती, मेरे पास तो एक्सेल की चलती है, ऐसा नहीं होता। कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ है, there are many other file types like Parquet है, एसक्यूएल की है, रिलेशनल डेटाबेसेज है, नॉन रिलेशनल डेटाबेसेज हैं, there are many other things जो आप इंशाल्लाह इस कोर्स में पढ़ने भी वाले हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो उसके लिए आपको तैयार होना है कि मैं बिग डेटा में तैयार हूँ, मुझे पता है कि बिग डेटा को कैसे हैंडल करना है, और आप में पैशन होना चाहिए डेटा को डील करने का। मेरे एक इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि हमारे पास तो डेटा ऐसा है जो छब्बीस छब्बीस जी बी की फ़ाइल है, तो आप कैसे मेंटेन करेंगे? मैंने कहा लव डेटा, क्योंकि मुझे सच में प्यार है डेटा से, तो मुझे पता है कि किस तरीके से डेटा को हैंडल करना है। I mention that और बिलीव मी, जहाँ पे मेरा इंटरव्यू था recruiter was very happy about that. So pre processing of data में आपकी इतनी कमांड होनी चाहिए प्री प्रोसेसिंग करने में। प्री प्रोसेसिंग में कौन कौन सी चीज़ें आ जाती हैं? आपका जनाब डेटा सेट को इंपोर्ट करना, डेटा सेट में एनॉमलीज चेक करना, मिसिंग वैल्यूज चेक करना, डुप्लीकेट्स चेक करना, आउटलायर चेक करना, ईडीए करना, हाइपोथेसिस बनाना, डेटा विजुअलाइजेशन करना, और डेटा को इतना क्लीन और काबिल बना लेना कि वो Machine Learning और एडवांस टास्क के लिए यूज़ किया जा सके। उस एक चीज़ के ऊपर जो आप काम करते हैं उसे प्री प्रोसेसिंग ऑफ डेटा कहते हैं। और प्री प्रोसेसिंग में अक्सर लोग मार खाते हैं और 80% of the time data scientist सिर्फ प्री प्रोसेसिंग करते हैं डेटा की। सो अगर आपको यही नहीं आती तो आप गए, ठीक है। तो प्री प्रोसेसिंग पे इतने प्रोजेक्ट्स आप बनाएं कि लोग खुद देख के कि यार इसने प्री प्रोसेस किया डेटा, ठीक है।
Need of the stakeholders, यानी कि नीड्स ऑफ द स्टेक होल्डर को हैंडल करना आना चाहिए। स्टेक होल्डर कौन है? आपके बॉसेस या वो लोग जिन्होंने आपकी सैलरीज पे करनी है या जिनका डेटा है और वो आपको पैसे दे के कह रहे हैं कि इसको एनालाइज करो। अब स्टेक होल्डर्स की नीड्स क्या होती हैं? आपने पहले उनसे पूछना है कि आपके क्वेश्चन क्या, आप क्या चाहते हैं इस डेटा में से निकालना, ठीक है। तो वो क्वेश्चन जो है वो आपने सबसे पहले उनसे पूछने, फिर उनके मुताबिक डेटा को एनालाइज करना है, ठीक है। ये नहीं करना कि जो आपका दिल किया वो एनालिसिस कर दिया। तो स्टेक होल्डर से पहले पूछें कि आपको चाहिए क्या, उसके मुताबिक डेटा एनालाइज करें। क्लियर एंड कंसाइज गोल्स होने चाहिए आपके। कंसाइज गोल क्या होते हैं? ऐसा गोल, ऐसा पर्पज़ कि आपको पहले से पता हो कि यार मैंने इस डेटा में फ़लाँ चीज़ निकाल के एक कॉलम को फ्यूचर में प्रिडिक्ट करना। फॉर एग्जांपल ये सारा डेटा मेरे पास आ गया पाकिस्तान का, my goal is to predict GDP per capita for next year, ठीक है। तो आपको क्लियरली वन लाइनर्स पता होने चाहिए कि मैंने ये काम करना है, ठीक है। देन दे आस्क यू कि यार आप ही को क्यों रखें, और वो देखते हैं कि आप किस तरीके से कम्युनिकेट करते हैं। आपने ये नहीं कहना कि मैं बहुत कमाल हूँ, मुझे सब आता है, मैं ये यहाँ, यहाँ पे सब कुछ कर जाऊँगा, मैंने कुछ छब्बीस सौ प्रोजेक्ट कर लिया, मैंने फ़लाँ कर लिया, मैंने फ़लाँ कर लिया। नहीं, रियलिस्टिक रहें, जो आपको आता है वो ही बताएं और जिसमें आपकी कमांड है उसको ऊपर रखें, बाकी चीज़ों को नीचे रखें। और जब ये चीज़ें आप एम्प्लॉयर्स को बता रहे होते हैं, साथ में आप ये भी बताएंगे कि मेरा इम्पैक्ट कंपनी पे क्या होगा, what can I bring to the company. ये नहीं आपने कहना कि कंपनी मुझे क्या क्या दे रही है, आपने ये भी बताना कि मैं कंपनी को क्या दूंगा, और वो बाकायदा लिखना है आपने जब कोई एप्लीकेशन देनी है, और रिक्रूटर्स भी इन चीज़ को देखते हैं कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा कंपनी में, ठीक है। देन आपने अपने टूल्स जो हैं वो बताने हैं, Python, R, S Q L, Tableau, Excel, spreadsheet, whatever you know, आपने हाईलाइट करना है और वो देखते हैं। फॉर एग्जांपल मेरी लिंक्डइन की प्रोफाइल है जिस पे आज हमने काम भी करना है, तो आप अपनी अपनी लिंक्डइन की प्रोफाइल अगर बनाते हैं और सीवी में आपने लिखा मुझे पाइथन भी आता है, आर भी आती है, एसक्यूएल भी आता है, लिंक्डइन में कुछ भी नहीं लिखा हुआ है इसके इसके रिलेटेड और ना ही आपके पास कोई स्किल्स हैं ना बैजेस हैं, तो how you can actually say कि आपको ये सब कुछ आता है। आपने वैसे तो लिख दिया मैंने छब्बीस सौ प्रोजेक्ट किए, आपने केगल पे कोई भी नहीं अपलोड किया, then how you can actually say कि मुझे प्रोजेक्ट्स का पता है। So there are some kind of confirmations from those people जो वो चेक करते हैं। So believe me, if you handle those things in advance तो आपको और भी फ़ायदा होगा। फिर आप रिपोर्ट ऐसे करें डेटा को कि सबको समझ आए, एक आम आदमी को भी समझ आए, एक एक्सपीरियंस बंदे को भी समझ आए और एक ऐसे बंदे को भी समझ आए जो टोटली ले मैन है। Data scientist का ज़्यादातर काम क्या होता है, डेटा से इंसाइट निकाल के स्टेक होल्डर्स को देना। और पाकिस्तान की पूरी दुनिया के अंदर ज़्यादातर स्टेक होल्डर्स एजुकेटेड कम होते हैं, वो टेक्निकली एजुकेटेड नहीं होते, मतलब ये उन्हें पाइथन का नहीं पता होगा। तो आपने ये बताने नहीं बैठ जाना हमने पाइथन से ये काम किया, आपने ये काम करना है कि उनको रिपोर्ट ऐसे करना है कि डेटा विजुअलाइजेशन के थ्रू कि आप स्टोरी बताएं, उन्हें समझ आए इन चीज़ों की और वो उससे इतना नॉलेज गेन करें कि वो कोई टी की टेक अवेज लेके उठे वहाँ से। तो reporting should be easy for all, ठीक है। Then story telling is one of the main ingredient, right जी। यहाँ पे आपको आ, समझ आ गई होगी। एंड देन आपने आउटपुट्स ऐसे प्रेजेंट करनी है कि लोग देखते ही समझ जाएं कि यार यहाँ पे हमें अब समझ आई है। मतलब ग्राफिकली आपने प्रेजेंट करनी है, लोगों के लिए आसानी पैदा करनी है, डेली लाइफ की एनालॉजीज देनी है, प्रेजेंटेशन स्किल्स अपनी इंप्रूव करके आप रखेंगे अपने पास, ठीक है। और अब हम आगे बात करेंगे।